सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 80 डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। 6 अक्टूबर 2020 की worksheet है बच्चों। क्लास सिक्स से एट तक के सभी बच्चों की worksheet है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ क्लास टीचर लिख लेंगे। टॉपिक है पॉल्यूशन, तो स्टार्ट करते हैं worksheet. Pollution is the introduction of harmful materials into the environment. प्रदूषण हमारे पर्यावरण में जो खतरनाक पदार्थ होते हैं उनका परिचय है, मतलब हमारे पर्यावरण का हानिकारक पदार्थों से दूषित हो जाना पर्यावरण कहलाता है। It makes land, water, air dirty and makes them unsafe और अनसुटेबल टू यूज़। ये हमारी पृथ्वी को, मतलब हमारी भूमि को, पानी को, हवा को, ठीक है, गंदा करते हैं और उन्हें हमारे लिए, हमारे प्रयोग के लिए असुरक्षित और अनुपयुक्त बनाते हैं। Pollution affects our health and environment adversely. Pollution जो है हमारे स्वास्थ्य को, हमारे पर्यावरण को प्रभावित करता है। Many human activities pollute our environment. बहुत सी मानवीय क्रियाएं जो हैं वो हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल बताया हुआ एयर पॉल्यूशन, जो वायु प्रदूषण है बच्चों, is caused by the smoke coming out from the vehicles and factories. जो वायु प्रदूषण है और वो किसके कारण होता है? जो वाहनों और फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं, उसका कारण है वायु प्रदूषण। Many types of pollution are, बहुत से प्रदूषण के जो प्रकार हैं वो हैं, अब देखिए यहाँ पर बताए हुए हैं पॉल्यूशन, यहाँ पर कौन सा एयर पॉल्यूशन बताया हुआ है, वाटर पॉल्यूशन बताया हुआ है, थर्ड कौन सा बताया हुआ है, land pollution, fourth noise pollution. तो ये तो वायु प्रदूषण हो गया बच्चों, ये जल प्रदूषण हो गया, ये भूमि प्रदूषण हो गया और ये ध्वनि प्रदूषण हो गया। ओके, आप क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। ये है first question, answer the following questions. First में क्या करना है बच्चों, identify and label the type of pollution shown in the following pictures. हमें क्या करना है, हमें आइडेंटिफाई करना है, ठीक है, और हमें यहाँ बताना है कि ये पॉल्यूशन का कौन सा प्रकार है जो पिक्चर में दिया हुआ है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर ये पूरा एयर में जा रहा है, ये स्मोक और ये जो भी कुछ केमिकल्स निकल निकल कर जा रहे हैं, ठीक है, इंडस्ट्री से और ये व्हीकल से। तो ये कौन सा हो गया बच्चों, ये किसे पॉल्यूट कर रहा है? ये एयर को पॉल्यूट कर रहा है। तो ये कौन सा पॉल्यूशन हो गया? ये हो गया एयर पॉल्यूशन। ठीक है, एयर मैंने लिख दिया, पॉल्यूशन आप ऐसे लिख लेंगे। ठीक है, एयर पॉल्यूशन हो गया। अब देखिए ये जो है ये अपने कानों पे हाथ रखा हुआ है, क्यों? क्योंकि इधर स्पीकर है, इधर स्पीकर है, इधर इधर इसकी ट्रेन की वॉइस आ रही है। तो ये कौन सा हो गया? ये हो गया नॉइस पॉल्यूशन। तो इसमें आप क्या लिख लेंगे? इसमें आप लिख लेंगे नॉइस पॉल्यूशन। ओके स्टूडेंट्स, ये कौन सा हो गया? देखिए ये वाटर को, ये वाटर को गंदा कर रहा है, ये कौन सा हो गया? ये हो गया वाटर पॉल्यूशन। ठीक है, इसे आप वाटर पॉल्यूशन लिख लेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं ये किसे गंदा कर रहा है? लैंड में कचरा है तो ये किसे पॉल्यूट कर रहा है? ये लैंड को कर रहा है। तो ये कौन सा हो जाएगा बच्चों? ये हो जाएगा लैंड पॉल्यूशन। ओके स्टूडेंट्स, तो ये एयर पॉल्यूशन हो गया, ये नॉइज़ पॉल्यूशन हो गया, ये कौन सा हो गया? वाटर पॉल्यूशन, ये लैंड पॉल्यूशन। ऐसे ही आप ऐसे पिक्चर्स लगाकर, इन सब की ज़रूरी नहीं है यही लगाएं, आप ऐसी पिक्चर्स पेस्ट करना कोई भी एयर पॉल्यूशन की, नॉइज़ पॉल्यूशन की, वाटर पॉल्यूशन की, लैंड पॉल्यूशन की, और उनके नीचे ही लिख देना। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है discuss the causes of air pollution in Delhi. Air pollution के जो कॉजेज हैं, उसके जो कारण हैं, वो हमें डिस्कस करने हैं। किसके साथ? दिल्ली में। दिल्ली में पूछा है, दिल्ली में जो एयर पॉल्यूशन के कॉजेज हैं वो आपको अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ डिस्कस करने हैं। And find some ways to reduce इस, और इससे कम करने के, मतलब प्रदूषण को कम करने के कुछ तरीके ढूंढने हैं आपको। ठीक है बच्चों, तो हम लिख देंगे आंसर नंबर टू में बच्चों, causes of air pollution in Delhi. Delhi में जो एयर पॉल्यूशन है, हवा में प्रदूषण है या वायु प्रदूषण है, उसके कारण लिखेंगे पहले मोटर व्हीकल्स एमिशंस, जो मोटर व्हीकल से निकलने वाला उत्सर्जन है वो एक कारण है। ठीक है, number two fires on agriculture land, वो भी एक कारण है। जो कृषि भूमि होती है उन पर आग लगा दी जाती है। जैसे दिल्ली के पड़ोसी राज्य हैं बच्चों पंजाब हरियाणा, वहाँ पर जब खेतों में आग लगाई जाती है तो उससे जो धुआं निकलता है उससे दिल्ली में पॉल्यूशन होता है। ठीक है, नंबर थ्री पर बर्निंग गार्बेज, यहाँ बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है दिल्ली में, ओवर पॉल्यूटेड है दिल्ली, तो यहाँ बहुत ज़्यादा गार्बेज निकलता है, कचरा निकलता है। जब उस कचरे को जलाया जाता है बर्निंग गार्बेज, तो उससे भी पॉल्यूशन होता है, एयर पॉल्यूशन। तो ये भी एक मेन रीज़न है। तो आप पॉइंट्स में ऐसा आंसर दे देंगे, थ्री पॉइंट्स लिख लेंगे। नेक्स्ट देखिए, actions we can take to reduce air pollution.
एक्शंस जो कि हम पॉल्यूशन को, ये एयर पॉल्यूशन को कम करने के लिए ले सकते हैं। कौन से एक्शंस ले सकते हैं बच्चों? First, avoid usage of crackers. पटाखे जो होते हैं उनका यूज़ आपको अवॉइड करना है, ठीक है, आपको उन्हें छोड़ना पड़ेगा, पटाखे छोड़ने आपको कम करने होंगे या तो, ठीक है, बहुत कम। आप उसकी जगह फुलझड़ी वगैरह यूज़ कर सकते हैं, ठीक। Number second, recycle and reuse. हमें बहुत सारी चीज़ों को रिसाइकिल करना पड़ेगा और उन्हें रीयूज़ करना पड़ेगा। ओके स्टूडेंट्स, ये भी एक बहुत अच्छा क्या है, रिड्यूस करने का एक बहुत अच्छा एक्शन है। नंबर थ्री क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट एफोरेस्टेशन, जो कि सबसे ज़्यादा बताया जाता है। इम्प्लीमेंट मीन्स लागू करना, एफोरेस्टेशन मीन्स वनारोपण, मतलब हमें वनों को लगाना चाहिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा हमें वन लगाने चाहिए जिससे कि हमारी जो पॉल्यूट एयर है वो फ्रेश हो सके। ओके स्टूडेंट्स, तो ये आपकी worksheet थी, सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.